पिलिस ने किया अंदे कत्ल का खुलासा बक्सौह के पूर्णी के जंगलों में मिली थी नगन अवस्था में महिला की लाश पती और सास ने उतारा था मौक के घर्ट घर में हुए विवाद के बाद खेट पर ले जाकर की थी हत्या जंगल में फेकी महिला की लाश हत्या को छुपाने के लिए आरूपियों ने दी रेप की शक्लिप करते हैं इस महिला जो है सुस्मा मेहतर उसका नाम जानकारी में आया और सुनवाह की रहने वाली थी जो वो करीब एक वर्स से अर्विंद मेहतर के साथ पतनी की रूप में रह रही थी इसके बाद स्रीमान पूली से दिच्छक महोदे स्रीमान इसडूपी साहब भी मौके पर पधा रहे और उन्होंने उदिशा निर्देश दिया इस संबंद में खुलासा करने के लिए जिसके तारतम में अपराध तहरा 302 का पंजीब दे किया गया और उसका पोश्माडम कराया गया पोश्माडम में उसके साथ बलातकार की पुष्टी नहीं हुई है जिस पर से संदे उसके परजून की ओर जा रहा था पुलीश महामने में मनिटरिंग की जा रही थी पुलीश दिच्चक नहीं कर लगाद आर इसको खुलासा करने के लिए मनिटरिंग हो रही थी जिस पर से उसका पती अरविन और उसकी जो मिर्दगा की सास्स सीला भाई इन दोनों द्वारा हत्या की गई है पहले उसके साथ घर में मार पीट की गई है उसकी सास द्वारा सीला भाई द्वारा इसके बाद ये खेट पर जाती है खेट पर इसके पती और सास दोनों नो मिल करके उसकी हत्या करने के बाद दोनों उसकी डेड़ वाडी को ले जा करके करीब एक फरलांग दूरी पर खुले अस्थान में फेका गया है इस तरह साक्षे को छुपाया गया है जो थाने की टीम सभिस्पिक्टर नलवाया साहब एसाई तुरवेदी और सुकला जी द्वारा सभी के प्रयाश से जो है उसे अंधी कतल का खुलासा किया गया अधिकारी भी मौके पर पहुंचे थे उन्होंने भी पूरा देखा है मौके पर और जो दिशा नर्देश उनके आये हैं जो डारी में लगे हुए सब पूरे मामले में हत्या के कारण जाने हैं जो मिर्थक के दो पत्निया थी एक पत्नी पूरुस थी उसने भी बताया है इस तरह कि लगातार वो मारपीट करता था इसके साथ और शराब पीने का आदी था दिनान को पानी भरने की बात पर से उस महिला ने मिर्थका ने पा वाइस आफ लाइट्स के लिए वक्स स्वाह से मुकेश रावत की रिपोर्ट